दोस्तों welcome to our YouTube channel Bharat ITI job Rozgar Adda, Bharat का सर्वश्रेष्ठ टेक्निकल जॉब अपडेट चैनल है, जो कि बिहार से बिलोंग करता है। यहाँ पे कोई भी चीज़ ना फेक नहीं बताया जाता, हर चीज़ लीगली बताया जाता है। ओके, ज़मीन से लेकर आसमान तक का सफ़र तय करने का पूरा प्रोसेस बताया जाता है। ओके, आप लोग को मैं हर चीज़ डिटेल में बताऊंगा। MES में अपकमिंग वैकेंसी है, ठीक है। हालांकि बहुत दिन से ये मुद्दा चल रही है, आठ दस साल से ये चल रही है प्रोसेस की वैकेंसी वैकेंट है, जो सीट है ना बहुत ज़्यादा खाली है। सात हज़ार दो सौ छप्पन पोस्ट पर वैकेंसी आउट होने की प्रक्रिया चल रही है, ठीक है। मैं आप लोगों को हर चीज़ डिटेल में बताऊंगा। ओके, और मैं इसका लिंक भी अवेलेबल कर दूंगा। हालांकि आप अनिल आ, सर iTi पे जाइएगा ना, तो वहाँ पे आप लोग को आ, ये पीडीएफ डाउनलोड डाउनलोड वहाँ से भी कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप टेलीग्राम में नहीं जुड़े हो, व्हाट्सअप में नहीं जुड़े हो, व्हाट्सअप में जुड़ जाना। व्हाट्सअप में आप लोग को जोड़ दूंगा मैं, वहाँ पे मैं पीडीएफ वहाँ पे अपलोड कर दूंगा। आप लोग इसको पढ़ भी सकते हो, अपने स्तर से भी पढ़ सकते हो, वीडियो बनाना है वीडियो बना सकते हो यार, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, अब जो ये वैकेंसी निकल के आने वाली है, ठीक है, कौन कौन पोस्ट पे वैकेंसी आउट होने वाली है, कितना आने वाली है, ये सब पे बात हम लोग करेंगे स्टेप बाय स्टेप करके। आप लोग पूरा पेशेंस बनाकर पूरा वीडियो वॉच करो, ठीक है, तब जाके आप लोगों को समझ में आएगा कि यहाँ पे जो वैकेंसी निकलती है सबके लिए वैकेंसी निकलती है। सिर्फ iTi जो इलेक्ट्रिशियन से किए हैं, फिटर से किए हैं, सिर्फ यही लोग के लिए नहीं, ऑल ओवर पंद्रह से सोलह ट्रेड को मौका यहाँ पे मिलता है वैकेंसी जब आउट होती है तो, ठीक है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं जो वैकेंसी निकल के है आ रही है रजिस्टर्ड एस डी एस, ठीक ना। ये आप लोग यहाँ पे हेडक्वार्टर आप लोग का मेन कश्मीर हाउस यहाँ पे रा, आ, राजा जिल मार्ग न्यू दिल्ली से निकल के आ रही है। लेटेस्ट न्यूज़ है, उन्नीस मई को ये पब्लिक किया गया है। ऑल जितना भी मतलब कि देखिए जैसे कि हेडक्वार्टर है सी ई एस, जैसे कि यहाँ पे चीफ इंजीनियरिंग, देखिए यहाँ पे लिखा है kind for C E commandant, मतलब क्या, जो सी ई चीफ इंजीनियर कमांडेंट है, जो भी हेडक्वार्टर जैसे कि अपना अपना जोन वाइज जैसे कि बता देते हैं, जैसे कि साउथ सेंट्रल हो गया, ईस्ट सेंट्रल हो गया, वेस्ट सेंट्रल हो गया, नॉर्थ नॉर्थ सेंट्रल हो गया, ठीक है, उसके बाद से साउथ वेस्ट सेंट्रल हो गया, ये सब जो भी ये जोन है ना, ठीक है, सभी जोन में जो भी वरिष्ठ अधिकारी हैं उन सभी को ये सब चीज़ सबके टेबल पर पहुंचा है। ये आ, मतलब कि जो फॉर्मेट बना हुआ है यहाँ पे सब चीज़ लिखा गया है कि कब कब से कितना सीट खाली है, कब कब किसका प्रमोशन हुआ है, कौन कौन के लिए वैकेंसी आउट होगी, ये सब चीज़ लिखा गया। आप लोग को मैं डिटेल में दिखाने वाला भी हूँ। ओके, तो आप लोग बस पेशेंस बनाकर पूरा वीडियो वॉच करो, आप लोग को समझ में आ जाएगा, ठीक है। प्रमोशन किसको देना है अगला बार, ओके, जैसे कोई एन एस सी होता है, not available certificate, not applicable certificate होता है। जैसे कि एक मई <clears throat> जैसे कि एक अप्रैल को नो डी पी एस होता है, ठीक है, डिपार्टमेंटल प्रमोशंस यहाँ पे क्रिमेटिव क्रिमेटी, ठीक ना। तो मतलब कि डिपार्टमेंटल प्रमोशन हुआ है तो कितना पोस्ट पे हुआ है, किसको प्रमोशन देना है, नया वैकेंसी निकालना है, किस पोस्ट पे निकालना है, ये सब चीज़ इसमें लिखा गया है, ठीक है। तो पूरा ये प्रोसेस है इसमें, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। देखो ये सब ऑल ओवर यही जो जो भी देखिए यहाँ पे लिखा गया, ये सब पोस्ट पर वैकेंसी आउट होने वाली है। जैसे कि टेंथ किए हैं, चाहे आईटीआई किए हैं, डिप्लोमा किए हैं, ट्वेल्थ पास है, सब लोग के लिए वैकेंसी आउट होगी। जब भी यहाँ से वैकेंसी आउट होती है तो बम्पर वैकेंसी निकलती है, ठीक है। हालांकि लास्ट टाइम में 2016 में वैकेंसी आई थी एमईएस में, उसके बाद से वैकेंसी देखने को नहीं मिला है, लेकिन अब आप लोगों को देखने को मिल जाएगा बहुत जल्द, ठीक है। देखो supervisor, store officers, draughtsman, store keeper, multi tasking staff, MTS, mate, ये देख रहे हो ना, ये मेट, ये आईटीआई वाले के लिए स्पेशल है, ये सिर्फ आईटीआई वाले के लिए ही है, ये आईटीआई वाले ही भरेंगे। मैं आप लोगों को दिखा भी देता हूँ, टेंशन मत लो, ओके। मैं सिलेबस विलेबस सब बता दूंगा। आप देखो यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ, ओके, जिससे कि देख लो यहाँ पे हम जूम करते हैं। सीट की ब्यौरा यहाँ पे दिया गया, यहाँ पे नंबर ऑफ सीट, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ नंबर ऑफ वैकेंसी, यहाँ पे देखो दिया गया ना पूरा ये वाला, देखो कॉलम जो ये वाला बना हुआ है, ये देखना, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे आप लोग का कैसे जो वैकेंसी निकलेगी तो कैसे निकलेगी वो सब चीज़। उसके बाद से कैटेगरीज यहाँ पे जोन वाइज आप लोग का बार दिया गया, सी एस में कितना है, ईस्ट ईस्ट सेंट्रल में कितना आएगा, वेस्ट सेंट्रल में कितना आएगा, N S C north central में कितना, साउथ वेस्ट सेंट्रल में कितना वैकेंसी आउट होगी, वो सब क्या यहाँ पे पूरा डिटेल में ब्यौरा पूरा दिया गया, ठीक है। देखो टोटल सीट आप लोग का सात हज़ार दो सौ छप्पन सीट वैकेंट है, मतलब खाली है। ये लोग बोल रहे हैं कि भैया खाली है, इस पर बात चल रही है। जितने भी जोन है, ठीक है ना, चाहे वो ईस्ट हो, वेस्ट हो या साउथ वेस्ट हो, सभी जोन के जो वरिष्ठ अधिकारी है सभी के टेबल पर ये नोटिस गया है, ठीक है, कि भैया आप देखिए और वेरीफाई करके बताइए कि कितना सीट खाली है आपके जोन में, ताकि हम वैकेंसी को आउट करें, ठीक है। तो वैकेंसी आप लोग को बहुत जल्द देखने को मिल जाएगा। तैयारी नहीं कर रहे हैं तो तैयारी करने में अपने जी जान को लगा दीजिए, वैकेंसी बहुत जल्द आप लोग को देखने को मिल जाएगा। ये पंद्रह दिन में, दस दिन में, एक महीना में आप लोग को देखने को मिल ही जाएगा, ओके। अब बात करते हैं जो वैकेंसी निकल के आने वाली सबसे ज़्यादा सीट, देखो मैं आप लोग को दिखा, देखो यहाँ पे ये जो, जो देख रहे हो जे ई के लिए यहाँ पे ये सब चीज़ है, तो मैं आप लोगों को डायरेक्टली ले लेता हूँ आईटीआई वाले जो जो है आप लोग का जो सीट है मेट वाले, देखिए यहाँ पे पंद्रह नंबर में देखिएगा, ये देखिए, ये देखिए डी सी आर ई, ये आप लोग का जो प्रमोशन से होते हैं तो वो लोग का यहाँ पे डी आर जो देख रहे हैं ना, डायरेक्ट रिक्वायरमेंट आप लोग का निकलने वाला है, चार हज़ार तीन सौ तीन पोस्ट पे वैकेंसी निकल के आने वाला है, ठीक ना। देखो यहाँ पे चीफ इंजीनियरिंग कमांडेंट ये वैकेंसी निकालेंगे और सब जोन में निकालेंगे। देखो यहाँ पूरा जोन वाइज यहाँ पे पूरा दिया गया, आप लोग इसको रीड कर सकते हैं, ऊपर में जाकर देख लेना किसमें कितना है, ओके। जैसे कि इसको ऊपर स्क्रॉल करोगे तो आप बात करते हैं यहाँ पे पूरा ये ब्यौरा दिया गया, ठीक ना। यहाँ पे चौकीदार के लिए, सफाई वाले के लिए, एम टी एस प्यून है, stenographer two, craneman, mate, steno grade two, L D C, U D C सब के लिए वैकेंसी निकल के आने वाली है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग इसको पूरा देख भी सकते हो, जैसे कि आप लोग को मैं दिखा देता हूँ। कुछ पोस्ट है जो कि आप लोग का आ, कम कम सीट है, जैसे कि मीटर राइडर रीडर, ठीक ना। मीटर रीडर देखो यहाँ पे प्रमोशन के लिए देखो डायरेक्ट के लिए यहाँ पे एक सीट यहाँ निकलेगी, प्रमोशन के साथ है यहाँ पे। उसके बाद से डायरेक्ट पे फिर यहाँ पे उनतीस है। तो ये सब चीज़ पूरा दिया गया है, पूरा डिटेल में इसको देखना, तब आपको पूरा आपको समझ में आ जाएगा कि भाई वैकेंसी सही में आने वाली है, ठीक है, मजाक नहीं चल रही है। तो आप लोग तैयारी में लग जाओ। यहाँ पे आप लोग को मैं सिलेबस बताता हूँ। यहाँ पे ना वैकेंसी जब आउट होती है तो इलेक्ट्रिशियन वाले के लिए, ठीक है ना, इलेक्ट्रिशियन वाले के लिए वैकेंसी निकलती है, फीटर वाले के लिए वैकेंसी निकलती है, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक वाले के लिए वैकेंसी निकलती है, एयर रेफ्रिजरेशन के लिए वैकेंसी निकलती है। ये लोगों के लिए कम सीट निकलती है, ठीक है। ज़्यादा इलेक्ट्रिशियन वाले के लिए, फीटर वाले के लिए ये सब पोस्ट में वैकेंसी निकलती है, आ, मतलब कि मेट में। तो मतलब ये सब जो आप लोग का ट्रेड है, इस सब ट्रेड में वैकेंसी बहुत ज़्यादा निकलती है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिशियन का कम से कम नहीं आएगा तो पंद्रह सौ से एक हज़ार के बीच में आप लोग का रहने वाला है। ओके, तो आप लोग तैयारी करो। अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मार्क चाहते हो तो आप लोग दिए गए नंबर पर एसएमएस करना, चाहे डिस्क्रिप्शन में जाना आप, ठीक ना, डायरेक्टली देख लेना, आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है नंबर दिया गया, आप एसएमएस करना, आपको हर चीज़ मटेरियल मिनिमम से मिनिमम प्राइस में आप लोग को मिल जाएगा, ठीक ना। तो जो भी कैंडिडेट है यहाँ पे पंद्रह, कम से कम पंद्रह सोलह ट्रेड को यह मौका मिलेगा, टेंशन नहीं लो। ये नहीं समझना कि सिर्फ आईटीआई फिटर से किए हैं जो स्टूडेंट वही एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रिशियन से किए हैं, रियल मैकेनिक से किए हैं, कारपेंटर से किए हैं तो वही लोग नहीं, सबको मौका मिलेगा। वो अलग की बात है कि कम सीट आएगी, लेकिन आपको मौका मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे बहुत बच्चे कमेंट करेंगे सर सिलेबस थोड़ा बता दीजिए। सिलेबस मैं आप लोग को बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप लोग का जो सिलेबस रहने वाला है ऑल ऑल ओवर आप लोग का, जैसे कि यहाँ पे ना प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसका है नहीं अवेलेबल, कहीं भी नहीं मिलेगा आपको। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि ये ऑफलाइन एग्जाम हुआ था दो हज़ार सोलह में लास्ट टाइम, तो ऑफलाइन अब इस बार क्या करेगा हमें भी नहीं पता है, ठीक ना। हालांकि सीबीटी लेना चाहिए क्योंकि अब नया जनरेशन है, सोलह बहुत ओल्ड हो गया। लेकिन आप लोग का जैसे कि <clears throat> आप लोग का सिलेबस जो है ना सौ मार्क्स का रहता है ऑल ओवर। अब इस बार क्या करेगा, एक सौ बीस कर देगा, क्या करेगा हमें नहीं पता, लेकिन आप लोग का यही रहने वाला है ऑल ओवर सौ मार्क्स का रहता है। टेक्निकल नॉन टेक्निकल दो बांट देगा, ठीक है। टेक्निकल से आप लोग का आ, या तो फिर चालीस करेगा, ठीक है, या तो इसको आप लोग का टेक्निकल में चालीस कर देगा, या नॉन टेक में आप लोग का साठ कर देगा, ठीक है। नॉन टेक में आप लोग का साठ कर देगा, तो नॉन टेक में आप लोग का साठ में यहाँ पे math, GK GS, current affair, English सब चीज़ रहता है, ठीक ना, रीजनिंग वीजनिंग सब रहेगा। जैसे कि डी एफ सी सी एल का है या सी पी आर आई का आप एग्जाम दे रहे हो, वो सभी सिलेबस यहाँ पे इंक्लूड रहेंगे, मतलब कि सेम टू सेम यही रहने वाला, ठीक ना। नब्बे मिनट देगा कि अब इस बार देखो नब्बे मिनट देगा कि एक सौ बीस मिनट देगा, क्या देता है अब इसके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन ऑल ओवर यही रहने वाला है। या तो चालीस दे देगा टेक्निकल, ठीक है, या तो चालीस देगा टेक्निकल, या तो साठ देगा टेक्निकल। साठ इधर देगा तो इधर दे देगा आप लोग का चालीस, ठीक है, नॉन टेक्निकल में।
तो ऑल ओवर यही आप लोग का सिलेबस रहने वाला है। तो जो भी कैंडिडेट वेट कर रहे थे कि सर वैकेंसी कब आएगी MES में, तो आप लोग अलर्ट हो जाओ, वैकेंसी बहुत ज़्यादा आप लोग को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। गुड न्यूज़ है आप लोग के लिए, आप लोग तैयारी में लग जाओ। यहाँ पे आप लोग का ना थोड़ा सा मैं आप लोग को दिखा देता हूँ, थोड़ा सा फिजिकल देखो, फिजिकल आप लोग का लगभग में यही रहने वाला है। आप लोग का फिजिकल टेस्ट आप लोग को डिटेल्स फॉर MES vacancy जो आने वाली है। तो आप लोग का यहाँ पे देखो, यहाँ पे सैलरी आप लोग का ना लेवल थ्री का मिलेगा, ठीक है। तो आप लोग का कम से कम लेवल थ्री का आ, मतलब हो गया कि आप लोग का कम से कम अट्ठाईस से तीस के बीच में आप लोग का सैलरी बनेगा इन हैंड, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सैलरी को तो क्लियर हो गया ना, क्योंकि मैं जब भी वैकेंसी लेकर आता हूँ आप लोग के सामने तो हर चीज़ मैं आप लोगों को डिटेल में बताता हूँ, ए सैलरी, सिलेबस, एग्जाम पैटर्न सब चीज़ मैं बताता हूँ। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक चीज़ को बता के चले गए। आप पूरा पेशेंस रखोगे तब ना, ठीक ना, पूरा वीडियो वॉच करोगे तब ना समझ में आएगा, क्योंकि जॉब लेना है। अब देखो यहाँ पे फॉर मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों के लिए यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे थोड़ा सा जूम कर देते हैं तब जाके आपको समझ में आएगा। एक मिनट, जैसे कि देखो मेल के लिए 170 सेंटीमीटर रहने वाला आप लोग का हाइट, ठीक है। फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहेगा। और नॉर्थ इंडियन जो जोन से बिलोंग करते हैं कैंडिडेट उनको एक सौ छप्पन सेंटीमीटर रहेगा। जो मेल है फीमेल को 150 सेंटीमीटर भी रहेगा, तो कोई दिक्कत नहीं है, एलिजिबल हो जाएंगे फॉर्म को भरना है। रनिंग टेस्ट आप लोग का होगा मेल फीमेल के लिए, तो यहाँ पे देख लीजिए फॉर मेल कैंडिडेट पाँच किलोमीटर रेस इन चौबीस मिनट में आप लोग को पाँच मिनट दौड़ना होगा, पाँच किलोमीटर दौड़ना होगा। तो कोनो आ, ये कौन आ, कोई बड़ी बात नहीं है। फॉर फीमेल कैंडिडेट को मतलब कि आप लोग का एक वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर आप लोग को आठ मिनट में दौड़ना होगा, ठीक है। तो ये भी कोई ज़्यादा नहीं है। तो आप लोग का सैलरी, सिलेबस, एग्जाम पैटर्न आप लोग का यही रहने वाला है, अमूमन ऑल ओवर यही रहने वाला है, ठीक है। सब चीज़ मैं आप लोग को बता ही दिया हूँ। तो तैयारी में अपने आप को झोंक दो। तो चैनल पर अगर पहली बार विजिट कर रहे हो, नए हो तो सब्सक्राइब करके रखो, अगर पुराने हो तो सब्सक्राइब कर लो और शेयर करके वीडियो को वायरल करो, ठीक है, ताकि किसी ज़रूरतमंद को पता चले कि बिहार से ये चैनल खुला है और जेन्युइन तरीके से हर चीज़ को सर बताते हैं, ठीक है। तो जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, वंदे मातरम। आपका दिन शुभ हो।